हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balram Pandey, हाजिर हूं आज का राशिफल लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशि वालों को बेहद सावधान रहने की जरूरत है। के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज भाई बंधुओं के बीच यदि पहले से कोई वाद विवाद था, मनमुटाव था, वो दूर होगा और भाई बंधुओं के बीच प्रेम बढ़ेगा। यदि आप किसी परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको सफलता प्राप्त होगी। आज दाम्पत्य जीवन सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को भी मनचाही सफलता मिलने वाली है। दाम्पत्य जीवन में आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि अपने वाणी में आप संयम रखें, जिससे दिन के उत्तरार्ध में कुछ स्थितियां ऐसी बन सकती हैं कि वाद विवाद, मनमुटाव हो सकता है। उससे बचने के लिए, जो कि बहुत खास समस्या तो नहीं है, प्रेम भाव बना रहेगा, परंतु आपको अपने वाणी में भी कंट्रोल रखना होगा। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई समस्या नहीं है, स्वास्थ्य बेहतर रहेगा और पूरा दिन एनर्जी आपके अंदर बनी रहेगी, जिससे आप हर काम को अच्छे ढंग से और शीघ्रता से कर सकेंगे। इससे लोग प्रभावित होंगे और आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं वृष राशि की। तो वृष राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आज घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा, घर परिवार के सदस्यों का सपोर्ट मिलेगा। आज स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य में कोई यदि समस्या पहले से चल रही थी उससे आपको छुटकारा मिलने वाला है। आज कार्य क्षेत्र में, वर्क प्लेस में लोगों का, सहकर्मियों का आपको सपोर्ट मिलेगा, जिससे सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे। आज यदि आप किसी से मिलना चाहते थे बहुत समय से, या कोई मीटिंग, इंपॉर्टेंट मीटिंग करना चाहते थे, किसी विषय में निर्णय लेना चाहते थे, तो उसके लिए आज का दिन सफलतादायक रहेगा। आज आप मिल सकते हैं, मीटिंग कर सकते हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। स्टूडेंट को भी आज सफलताएं मिलने वाली हैं और कल की मेहनत का फल आज आपको मिलने वाला है। और बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं और दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहेगा। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन यश कीर्ति बढ़ाने वाला होगा। समाज में लोगों के बीच आज आपका मान सम्मान बढ़ने वाला है। यश प्रतिष्ठा में वृद्धि होने वाली है। कारोबार के क्षेत्र में आपको सफलता मिलने वाली है। यदि आप कोई नया व्यापार या कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा।
आज दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहेगा, दाम्पत्य जीवन से सपोर्ट मिलेगा। और यदि आप कोई नए रिश्ते की नए रिश्ते की शुरुआत करना चाहते हैं तो आज का दिन अच्छा रहेगा। बात करें निवेश की तो निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा। आज आपको कोई बड़ी यात्रा का मौका मिल सकता है, विदेश यात्रा या घर से दूर यात्रा का मौका मिल सकता है और यात्रा लाभदायक रहेगी, परंतु यात्रा में सावधान भी रहने की जरूरत है। यात्रा में कुछ चोट चपेट लगने की भी संभावना रहेगी, तो यात्रा सावधानी पूर्ण तरीके से करें और यात्रा में दिशा शूल वगैरह देखने के बाद ही यात्रा करें। और स्टूडेंट को भी आज <clears throat> सफलता तो मिलेगी, परंतु मेहनत अधिक करना होगा, संघर्ष अधिक करना होगा, तभी सफलताएं प्राप्त होंगी। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहने वाला है और स्वास्थ्य में कुछ समस्या, पेट जन तकलीफें हो सकती हैं, तो अपने स्वास्थ्य का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु अच्छे से जांच परख ले और इसके बाद ही निवेश करें। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए आज का दिन आकस्मिक लाभ लाने वाला है। आज अचानक लाभ होगा। आपने जो पहले निवेश किया था उससे आज लाभ प्राप्त होने वाला है। यदि कहीं पैसा फंसा हुआ था तो आज प्राप्त हो सकता है। उसके लिए आपको मेहनत तो करनी होगी, कोशिश तो करनी होगी, परंतु चांस है कि आप यदि कोशिश करते हैं, प्रयास करते हैं तो फंसा हुआ पैसा मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज सामान्य रहेगा और स्टूडेंट को सफलता उतनी ही प्राप्त होगी जितनी आप मेहनत करेंगे, जितनी आप पढ़ाई करेंगे। तो मेहनत करने से पीछे ना हटें। वहीं बात करें निवेश की तो निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं रहेगा। यदि आप हर काम को सही तरीके से करते हैं, गलत तरीके से नहीं करते हैं तो ज़्यादा बेहतर कहा जाएगा। यदि आप गलत तरीके से कोई काम करने की कोशिश करेंगे तो आप फंस सकते हैं, आपके ऊपर आरोप प्रत्यारोप लग सकता है। और खासकर सरकारी क्षेत्र के कामों से आज बचना चाहिए। यदि करना ही चाहते हैं तो सही तरीके से करें। और साथ में बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट को भी आज कहीं ना कहीं देखा जाए तो शरीर में दर्द जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, स्वास्थ्य में कुछ समस्याएं आ सकती हैं, तो आपको अपने स्वास्थ्य का या तो हृदय संबंधित कफजन्य तकलीफें हो सकती हैं। तो आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आज दाम्पत्य जीवन अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज मन मुटाव जैसी स्थिति पैदा हो सकती है। निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु कोई बड़ा निवेश ना करें। किसी जानकार व्यक्ति की सलाह ले लें, अच्छे से रिसर्च कर लें, इसके बाद लगे तो ही निवेश करें। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ मिलने वाला है, परंतु मेहनत भी करना होगा। यदि मेहनत करने से पीछे हटते हैं तो बने हुए काम बिगड़ सकते हैं। और इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि किसी से वाद विवाद ना करें, छोटी छोटी बातों को लेके किसी किसी से भिड़े नहीं, क्योंकि छोटी बातों को लेके बड़े लड़ाई झगड़े उत्पन्न हो सकते हैं। तो आपको सावधान रहना होगा। और वही बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सामान्य रहेगा और स्टूडेंट को आज 50-50 दिन कहा जाएगा। जितनी मेहनत उतनी सफलता मिलने वाली है। निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए, परंतु दिन का, पूरे दिन का यदि रिजल्ट हम देखें तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिजल्ट होगा, परंतु मेहनत करने से पीछे नहीं हटना है और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है तो दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहा जाए तो कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण बात यह होगी कि खासकर कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और पहले से जो बीमारी चली आ रही है उसमें विशेष ध्यान रखने की जरूरत होगी। पहले से चली आ रही बीमारी आपको पुनः तकलीफ दे सकती है या और भी तकलीफें बढ़ सकती हैं, या तो गुप्त रोग की बीमारी की समस्या बन सकती है, तो आपको सावधान रहना होगा। और वही बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सामान्य रहेगा, परंतु दिन के उत्तरार्ध में कुछ वाद विवाद हो सकते हैं। और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज आपको मानसिक टेंशन जैसी स्थिति बन सकती है। और निवेश की बात करें तो निवेश करने से बिल्कुल आज बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि के लोगों के लिए आज का दिन कहा जाए तो अधिक खर्च की स्थिति, व्यय की स्थिति बन सकती है। तो आपको अपने खर्च में, व्यय में कंट्रोल रखना होगा और किसी से छोटी-छोटी बातों को लेके भिड़ना नहीं है, छोटी-छोटी बातों को लेके किसी से उलझना नहीं है। और ख़ासकर आपको इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें, क्योंकि आज मानसिक टेंशन बन सकता है या चोट चपेट लगने की संभावना है। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा और स्टूडेंट को भी आज अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। मकर राशि, मकर राशि के लोगों के लिए आज बहुत जरूरी है कि आप हर काम को बड़े प्रोफेशनल तरीके से करें, हर काम को अच्छे से जांच परख लें, उसके बारे में अच्छे से प्लानिंग बना लें और इसके बाद ही करें, तो आपको सफलताएं मिल सकती हैं। आज यदि कोई आपको कुछ कहता भी है तो आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना होगा। हर व्यक्ति को अपने तरह से नहीं सोचना, हर व्यक्ति को अलग-अलग तरीके से सोचना होगा, क्योंकि आप जिसको सोच रहे हैं कि आप उसके ऊपर विश्वास कर रहे हैं, आपका वो हित करने वाला है, तो हो सकता है कि आपके साथ वो विश्वासघात कर सकता है। आपके विश्वास पात्र लोग ही आपको धोखा दे सकते हैं, तो आपको सावधान रहना होगा और पूरे दिन को शेड्यूल भी करना होगा। अपने फाइनेंस को, अपने स्वास्थ्य को, अपने हर काम को शेड्यूल करके यदि आप चलते हैं तो दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन डिपेंड करेगा आपके ऊपर। यदि आप अपने लाइफ पार्टनर का सम्मान करते हैं तो बातें ज़्यादा बिगड़ने से बच सकती हैं। ये स्टूडेंट को जरूरी होगा कि आप भ्रमित ना हो। आज का समय सोशल मीडिया का है, तो उसमें फंस के नहीं रहना है, आपको अपने पढ़ाई में ध्यान देना है, दिन को बेहतर आप बना सकते हैं। बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लोगों के लिए आज का दिन बेहद लाभदायक रहने वाला है। आज बिगड़े हुए काम बनने वाले हैं। खासकर स्टूडेंट के लिए, छात्रों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। और यदि आप मैनेजमेंट फील्ड या बैंकिंग सेक्टर या फाइनेंस से संबंधित कोई पढ़ाई कर रहे हैं, यह सभी छात्रों को विशेष रूप से आज सफलता मिलने वाली है। आज मनचाही सफलता आपको प्राप्त होने वाली है। और यदि आपका बैंक से जुड़ा हुआ, फाइनेंस से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था तो उसे भी आप कर सकते हैं, जैसे टैक्स वगैरह भरना या आईटीआर फाइल वगैरह करना, जीएसटी भरना, ये सब चीज़ें आप इनसे जुड़े हुए भी काम कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी आज सुखमय रहेगा और स्टूडेंट को भी जैसे हमने बता दिया कि मन चाहे सफलता मिलने वाली है। और स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा। हाँ, थोड़ी सावधान भी रहना होगा क्योंकि मौसम की बीमारियां पकड़ने के भी चांस हो सकते हैं। तो मौसम की बीमारियों से यदि बचते हैं तो कोई खास समस्या स्वास्थ्य में नहीं रहने वाली है। और बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। तो आपके लिए आज का दिन बेहतर है, बस आपको इस दिन को सही ढंग से यूज करना है।
अच्छे समय का सही यूज करना बहुत जरूरी होगा, बाकी कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए आज सरकारी सेक्टर से सहयोग मिलने वाला है। सरकारी अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होने की वजह से आज आपको सफलताएं मिलने वाली हैं। और यदि सरकार से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था, समस्याएं चल रही थी, तो उससे भी आज छुटकारा मिलने वाला है। और वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं है। बस आपको मौसम के बीमारियों से बच के रहना होगा, बाकी कोई खास समस्याएं नहीं दिखाई दे रही हैं। दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज सफलता तो मिलेगी, परंतु मानसिक टेंशन भी हो सकता है, तो आपको इससे बच के रहना चाहिए। या आप कोई प्रॉपर्टी का काम करना चाहते हैं या ज़मीन से जुड़ा हुआ कोई काम करना चाहते हैं या गाड़ी वाहन वगैरह कोई लेना चाहते हैं या उससे जुड़ा हुआ कोई काम करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आज का दिन बेहतर रहेगा और निवेश भी आप कर सकते हैं। तो आज का दिन मीन राशि वालों के लिए बेहतर रहने वाला है, सफलतादायक रहने वाला है। बस पूरे दिन को सावधानीपूर्ण बिताने की ज़रूरत होगी, बाकी कोई खास समस्याएं नहीं रहने वाली हैं। तो दर्शकों, ये रहा मेष राशि से मीन राशि तक का आज का राशिफल। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरिओम।